इन दिनों देश में इन टॉलरंस को लेकर चल रहे ही बहस पर फाइली अमिताब ने अपने थौट्स ब्लॉग पर शेर की और लिखा कि सेलेब्रटी जादा बदनाम होते हैं शारुक और आमिर को इस समय काफी निंदा जहिलनी पड़ रही है इतना ही नहीं बिग बी ने ये भी लिखा कि ये चौक आने वाली बात नहीं है इसकी प्राक्टिस उन्होंने पहले से ही कर रखी है कौकता में अपनी फिल्म TE3N की शूटिंग करते हुए अमिताब बच्चन को स्कूटर पर सीर शूट करते टाइम अपने युनिवर्सिटी और स्कूटर वाले दिन याद आ गए जिसे उन्होंने अपने टुटर फैंस के साथ शेयर करते हुए अपनी फिलिंग्स एक्स्प्रेस की नेक्स्ट ये बॉक्स ओफिस पर आमिर की रेस्लिंग पर बेस्ट फिल्म दंगल को बाहु बली की सीक्विल से फाइट करनी पड़ सकती है खबरों की माने तो दंगल क्रिस्मस 2016 में रिलीस होने वाली है जिसके साथ ही इस साल की बिग हिट बाहु बली की सीक्विल बाहु बली दे कंक्लूजन भी रिलीस होगी मुंबई में आक्टर रणवीर सिंग और इंडिन क्रिक्ट टीम के फॉर्मर कप्तान सौरफ गांगुली एक प्राइवट चैनल के इनिशेटव कैंपेइन को सपोर्ट करने पहुचे और एंजॉय करते दिखाई दिये मुंबई में cancer patients के लिए काम करने वाले NGO ने fundraising fashion show organize किया जहां पर उनको support करने actress Sonal Johan और Sonali Raut ने रंप पर बॉक किया और अपने experience भी शेर किये honored and I feel very very happy that in whatever little way we are a part of this and you know we can only hope and pray to God that you know these children get better बीते रोज मुंबई में corporate cricket bash की season 2 का final match हुआ जहां पर actor Sunil Shetty और Sohail Khan cricket को enjoy करते दिखाई दिये अच्छी गेम है अच्छा ground है और police की team खेल रहे है विच वेरी वेरी गोड़ टीम है और हमारा भी खुद का भी गेम है तो I think CCL की league शुरू हो रही है तो वो excitement रहता ही है डिरेक्टर राजकुमा हिरानी संजय दत पर बायोपिक बनाने और रनवीर के साथ काम करने को लेकर काफी excited है और फिल्म को 2017 में release करना चाते हैं इतना ही नहीं राजकुमार का कहना है कि रनवीर संजय के रोल के लिए best है क्योंकि वो पहले से ही काफी कुछ संजय के बारे में जानते हैं साथ ही संजय को script दिखाई जो कि उन्हें ठीक लगी लेकिन रनवीर के बारे में संजय ने कुछ भी नहीं कहा